दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि हम adarsh credit co operative society के पीड़ित 21 लाख निवेशकों के हितों के लिए पुरजोर कोशिश कर रहे हैं उनका पैसा दिलाने के लिए। लेकिन दोस्तों, आज हमारे सामने जो न्यूज़ आई है उसमें ये सौतेलापन लग रहा है कि सभी गुजरात की जितनी भी सहकारी समितियां हैं, सहकारी ज़िला बैंक हैं और सहकारी क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटियां हैं, उनके लिए बड़े-बड़े आत्मनिर्भर होने के लिए, उनके उत्थान के लिए ऋण बांटे जा रहे हैं और आत्मनिर्भर के नाम पर सभी गरीबों के लिए, चाहे वो फेरी वाला हो, श्रमिक हो और कारीगर हो, उन सब के लिए उत्थान के लिए सराहनीय कदम उठाए जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, हम बात कर रहे हैं adarsh credit co operative society के 21 लाख निवेशकों की, क्योंकि वह भी हमारे राजस्थान राज्य से हैं और राजस्थान राज्य गुजरात राज्य की बात करते हैं। अकेले गुजरात राज्य में ही हज़ारों निवेशक इस वक्त हमारे परेशान हैं। वह भी adarsh credit co operative society का एक हिस्सा है। उनके लिए अभी तक कोई सरकार ने इस तरीके की कार्रवाई नहीं की कि उन निवेशकों के हितों को लेकर कोई हमारे लिए, जी हाँ दोस्तों, कोई किसी तरह की सुविधा यहाँ पर नहीं दी गई, किसी तरह का उनका पैसा लौटाने का आश्वासन नहीं दिया गया। कितनी बड़ी इस वक्त यहाँ पर अंधेरी नगरी चौपट राजा वाला ये गुजरात राज्य में, जी हाँ दोस्तों, मामला चल रहा है। तो आज हम आपके लिए जो न्यूज़ लेकर आए हैं वो न्यूज़ है, उसका मुखड़ा है, अमीन ने रूपानी के 6000 क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी का समर्थन करने का वचन दिया। जी हाँ दोस्तों, पूरी न्यूज़ 8 मिनट पहले हमारे पास आई है। जैसे कि आप जानते हैं कि आज 17 तारीख 2020। तो दोस्तों शुरू करते हैं कि पूरी खबर क्या है। ज्योतिषी मेहता के बाद गुजरात राज्य सहकारी क्रेडिट सोसाइटी फेडरेशन के अध्यक्ष जी एच अमीन ने भी गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपानी को 5000 करोड़ रुपया मूल्य के आत्मनिर्भर गुजरात लॉन्च करने के मुद्दे पर अपना समर्थन देने का वादा किया है। सीएम को पत्र लिखकर अमीन ने कहा कि यह वास्तव में समाज के गरीबों और ज़मीनी स्तर के लोगों को और छोटे व्यापारी, सड़क विक्रेता, फेरी वाले, कुशल श्रमिकों, कारीगरों आदि आर्थिक उत्थान के लिए यह सराहनीय कदम है। रुपये की गारंटी मुक्त ऋण देने के लिए एक योजना शुरू करने का माध्यम से जिला सहकारी बैंक, नगरीय सहकारी बैंक और क्रेडिट कोऑपरेटिव सहकारी समितियों के माध्यम से ऋण की अदायगी पर छः महीने की रोक के साथ तीन वर्षों के लिए दो प्रतिशत नाम मात्र ब्याज दर पर एक लाख रुपया तो दोस्तों, बहुत सोचने समझने की ये बात है किस तरीके से यहाँ इन लोगों का सहयोग दिया जा रहा है। और आगे खबर है कि मुझे यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि इस योजना को सफल बनाने के लिए अपने सहकारी ढांचे और नेटवर्क में विश्वास को दोहराया है और सहकारी बैंकों और क्रेडिट सोसाइटियों को योजना के निष्पादन का काम सौंपा है, जो दर्शाता है कि सहकारी संगठनों और संस्थान हमेशा सरकार के साथ निकट सहयोग और समन्वय का काम करते हैं, पत्र में लिखा है। इसके अलावा मैं गुजरात राज्य सहकारी संघ के और छः हज़ार क्रेडिट कोऑपरेटिव सोसाइटी की ओर से आपकी प्रति आभार व्यक्त करता हूँ। जी हाँ दोस्तों, ये अमीन साहब का कहना है। तो दोस्तों, ये हमारे सामने गुजरात स्टेट की ये एक ऐसी खबर है जिसमें ये कहना गलत नहीं होगा कि इस वक्त राज्य सरकार हो या केंद्रीय सरकार हो, इनका सौतेलापन adarsh credit co operative society के लिए क्यों है, अदर सोसाइटियों के लिए कितनी बड़ी राहत दी जा रही है और कितनी उनकी तैयारियां की जा रही हैं। दोस्तों, आज हमें इस बात पर सोचने पर विवश होना पड़ता है कि adarsh credit co operative society के 21 लाख पीड़ित निवेशकों के हितों को देखते हुए सरकार की तरफ से या राज्य सरकार की तरफ से कोई पैसे देने का प्रोसीजर चलाना तो बहुत दूर की बात है, किसी तरह का आश्वासन भी आज तक दोस्तों नहीं दिया। तो दोस्तों, ये जानकारी आपके लिए कोई मायने नहीं रखती, लेकिन दोस्तों हमारे लिए जानकारी बहुत मायने रखती है, क्योंकि हमें इस न्यूज़ से साफ पता चलता है कि adarsh credit co operative society के निवेशकों के साथ कितनी नाइंसाफ़ी यहाँ पर की जा रही है। तो दोस्तों, अगर ये हमारी खबर आपको पसंद लगती है या हमारे चैनल के द्वारा जो ये वीडियो डाली गई है पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। और दोस्तों, साथ के साथ हमारी वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि आप उन सभी पीड़ित निवेशकों तक adarsh credit co operative society के साथ जो सौतेलापन करा जा रहा है वो सभी निवेशकों तक पहुंचे और पता चले कि गुजरात राज्य की सरकार किस तरीके से आप लोगों के का दमनकारी किया जा रहा है और आपको कुचला जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आज हमने ये वीडियो आपके लिए ख़ास तौर से इसलिए बनाई ताकि आपको पता चल सके कि राजस्थान राज्य सरकार आपके हितों के लिए क्या कर रही है। तो दोस्तों, ये वीडियो शेयर करना ना भूलें, साथ के साथ हमारी बेल आइकन का बटन दबाएं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो अभी कभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको ऐसी वीडियो मिले सबसे पहले। तो दोस्तों, मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।